जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, साल का दूसरा चंद्र ग्रहण 18 सितंबर 2024 दिन बुधवार को लगेगा और जब भी ग्रहण आता है तो सबसे ज़्यादा गर्भवती महिलाएं मनी मन में घबराने लगती हैं, क्योंकि हमारे शास्त्रों में बताया गया है कि ग्रहण का सबसे ज़्यादा प्रभाव गर्भवती महिलाओं पर ही पड़ता है। तो मैं आपको बता दूं कि आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगी कि ग्रहण के समय आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। इस विषय में आपको कंप्लीट जानकारी दूंगी। साथ ही आपको बताऊंगी कुछ उपाय के बारे में, जिसे करके आप ग्रहण के बुरे प्रभाव से बच सकती हैं, या आपसे कोई गलती हो जाए तो उसका भी कोई भी बुरा असर आप पर या आपके होने वाले शिशु पर नहीं पड़ेगा। पूरी जानकारी के लिए लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहें। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, साल का दूसरा चंद्र ग्रहण 18 सितंबर 2024 दिन बुधवार को लगेगा। दोस्तों, ये चंद्र ग्रहण बेहद ही खास होने वाला है। इसका प्रभाव राशियों पर भी पड़ेगा। ज्योतिष के अनुसार चंद्र ग्रहण को अशुभ घटना माना जाता है। इस दौरान कई कार्यों को करना वर्जित बताया गया है। दोस्तों, चंद्र ग्रहण के समय चंद्रमा पीड़ित अवस्था में होते हैं और अशुभ फल देने लगते हैं, जिस वजह से इसका असर हर मानव जीवन पर पड़ता है। आपको बता दूं कि 18 सितंबर को लगने वाला चंद्र ग्रहण भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को लगेगा। ये एक खंडग्रास चंद्र ग्रहण है, यानी इसमें पृथ्वी चंद्रमा को सिर्फ आंशिक रूप से ही ढकेगी। लेकिन भारत में जब ये खंडग्रास चंद्र ग्रहण प्रारंभ होगा तब तक संपूर्ण भारत में चंद्रास्त की स्थिति हो चुकी होगी। इसीलिए ये ग्रहण भारत में लगभग दृश्य नहीं होगा। केवल उपछाया प्रारंभ होते समय उत्तर पश्चिम भारत और उत्तर दक्षिण शहरों में चंद्रास्त होगा। इसीलिए कुछ समय के लिए चंद्रमा की रोशनी में थोड़ा सा धुंधलापन आ सकता है। इस तरह भारत में ये एक उपछाया चंद्र ग्रहण के रूप में दिखाई देगा। और बात करें इस चंद्र ग्रहण के समय की, तो दोस्तों, इस चंद्र ग्रहण की शुरुआत 18 सितंबर की सुबह सात बजकर बयालीस मिनट पर हो जाएगी और चंद्र ग्रहण की समाप्ति सुबह आठ बजकर सैंतालीस मिनट पर होगी। ग्रहण की कुल अवधि एक घंटा पाँच मिनट की रहेगी। और बात करें उपछाया चंद्र ग्रहण की, तो दोस्तों, उपछाया की टाइमिंग यानी उपछाया चंद्र ग्रहण की शुरुआत सुबह छः बजकर बारह मिनट पर हो जाएगी और उपछाया की समाप्ति सुबह दस बजकर सत्रह मिनट पर होगी। लगभग चार घंटा चार मिनट तक का उपछाया का ग्रहण चलने वाला है।
और बात करें कि ये ग्रहण कहाँ कहाँ दिखाई देगा, तो दोस्तों ये चंद्र ग्रहण Antarctica, Africa, Europe, America, Polynesia, Madagascar, Somalia, Saudi Arab, Canada, Pacific, Hind और अटलांटिक महासागर में दिखाई देगा। दोस्तों ये चंद्र ग्रहण प्रत्यक्ष रूप से भारत में दिखाई नहीं दे रहा है, इसीलिए इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल भारत में माना नहीं जाएगा। इस चंद्र ग्रहण का भारत पर कोई भी असर नहीं पड़ेगा। भारत में रहने वाली गर्भवती महिलाओं को सूतक के नियमों का पालन करने की भी आवश्यकता नहीं होगी। लेकिन जिन देशों में ये चंद्र ग्रहण दिखाई दे रहा है, वहाँ पर इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल ग्रहण शुरू होने के ठीक नौ घंटे पहले शुरू होगा, जो कि चंद्र ग्रहण के साथ ही समाप्त हो जाएगा। दोस्तों, सूतक काल अशुभ समय होता है। इस समय कई कार्यों को वर्जित बताया गया है, इसीलिए जिन देशों में ये चंद्र ग्रहण दिखाई देगा वहाँ की प्रेग्नेंट लेडीज़ को सूतक काल के नियम मानने होंगे और ग्रहण के समय भी गर्भवती महिलाओं को कई सावधानियां रखनी होंगी ताकि उनके होने वाले शिशु को कोई नुकसान न पहुंचे। आपको बता दें कि ये चंद्र ग्रहण बहुत ही संवेदनशील है। इससे प्रकृति ही नहीं मानव जीवन भी प्रभावित होगा। ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को तो खास ध्यान रखना चाहिए ताकि उनके होने वाले शिशु को कोई परेशानी न महसूस हो। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो गर्भवती महिलाएं हैं उन्हें इस समय क्या करना है और कौन सी गलती नहीं करनी है। आपको बता दें कि शास्त्रों के अनुसार गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के समय किसी भी तरह की नुकीली चीज़ें जैसे चाकू, कैंची, सुई, blade, nail cutter, safety pin, hair pin, इन सब चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसीलिए गर्भवती महिला को चाहिए कि आप ग्रहण शुरू होने से पहले अपने घर के सारे काम निपटा लें ताकि आपको चाकू, कैंची आदि जैसी चीज़ों का इस्तेमाल ही ना करना पड़े, साथ ही गैस भी ना जलानी पड़े। इसीलिए आप ग्रहण शुरू होने से पहले ही खाना बनाकर भी रख लें तो अच्छा रहेगा। और इसी के साथ ग्रहण के दौरान खाना पीना भी वर्जित होता है, इसीलिए आप ग्रहण शुरू होने से पहले ही अच्छे से खा पी लें। आप चंद्र ग्रहण शुरू होने से पहले ही ब्रेकफास्ट आदि कर लें, लेकिन फिर भी आपको ग्रहण के दौरान कुछ खाने पीने की आवश्यकता पड़ती है या दवा खाने की ज़रूरत पड़ती है तो आप खा सकती हैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। बस आप इतना ध्यान रखें कि आप अपने खाने और पीने की सभी चीज़ों में तुलसी का पत्ता डाल लें, जिससे कि वो भोजन और जल ग्रहण के दोष से मुक्त रहे। और एक बात का ध्यान रखें कि आप चंद्र ग्रहण के समय दूध ना पिएं तो अच्छा होगा। और साथ ही गर्भवती महिलाओं को इस बात का भी ध्यान रखना है कि उन्हें ग्रहण के समय घर के बाहर नहीं निकलना है। ऐसा माना जाता है कि गर्भवती महिला के ऊपर यदि ग्रहण की छाया पड़ती है तो इसका सीधा असर गर्भ में पल रहे शिशु पर पड़ता है।
इसीलिए ग्रहण के समय आपको किसी ऐसे कमरे में रहना चाहिए जहां पर ग्रहण की किरणें ना आती हों, यानी ग्रहण की निगेटिविटी अंदर ना आ सके। इसीलिए आप अपने रूम के खिड़की दरवाजे बंद कर लें या उनमें मोटे पर्दे डाल लें। लेकिन इसमें भी कई लोगों का प्रश्न होता है कि यदि कोई इमरजेंसी आ जाए और बाहर जाना पड़े तो फिर क्या करें, या फिर कई लेडीज़ जो गांव से बिलोंग करती हैं उनके बाथरूम भी बाहर या छत पर बने होते हैं, तो वह ऐसी स्थिति में बाहर कैसे जाएं? तो आपको बता दूं कि यदि कोई इमरजेंसी हो या आपका बाथरूम घर के बाहर बना हो तो ऐसे में आप जब घर से बाहर निकलें तो आप अपने आप को पूरी तरह से कवर करके निकलें। लेकिन अगर कोई इमरजेंसी ना हो तो आप ग्रहण के समय घर पर ही रहें, यही सही रहता है। इसके अलावा ग्रहण समाप्त होने के बाद स्नान जरूर करना है, इससे ग्रहण का बुरा असर समाप्त हो जाता है। आप ग्रहण समाप्त होने के बाद गंगा जल डालकर स्नान करें, इससे ग्रहण का नकारात्मक असर दूर हो जाता है। लेकिन यदि किसी कारणवश आप स्नान न कर सकें या आप बीमार हैं तो ऐसी अवस्था में आप अपने ऊपर थोड़ा सा गंगा जल छिड़क कर अपने कपड़े अवश्य चेंज कर लें। दोस्तों, ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को सिलाई, बुनाई, कढ़ाई आदि भी नहीं करनी चाहिए और गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के समय क्रोध या तनाव भी नहीं करना चाहिए, बल्कि इस समय आपको हैप्पी हैप्पी रहना चाहिए। और ग्रहण के समय किसी भी तरह की एक्सरसाइज या योगा आदि भी नहीं करना चाहिए। दोस्तों, ग्रहण के समय फूल, लकड़ी, पत्ते आदि भी नहीं तोड़ने चाहिए। अगर आपको तुलसी की आवश्यकता हो तो तुलसी भी आप पहले ही तोड़कर रख लें। और एक बात का ध्यान रखें कि ग्रहण के समय आप तेल मालिश भी ना करें। इस दौरान पेन पेंसिल का इस्तेमाल ना करें। इसके अलावा ग्रहण के समय गर्भवती महिला को सजना संवरना नहीं चाहिए। इस दौरान बाल खींचना, कपड़े व बर्तन धोना, दंतमंजन करना आदि जैसे कार्यों की भी मनाही होती है। और ग्रहण के दौरान हंसी मजाक, नाच गाना या किसी भी तरह का मनोरंजन भी नहीं करना चाहिए। और इसके अलावा आप चंद्र ग्रहण के समय सोना भी अवॉइड करें, क्योंकि इस समय आप जगें तो अच्छा रहता है। आप अपनी नींद ग्रहण शुरू होने से पहले ही पूरी कर लें और ग्रहण के समय आप सोएं नहीं, इस बात का ध्यान रखें। इस समय आप टहल सकती हैं, लेट सकती हैं, बैठ सकती हैं, इससे आपको किसी भी तरह की दिक्कत नहीं होगी। बस ध्यान रखें कि आप अपने हाथ पैरों को मोड़ कर ना लेटें, हो सके तो सीधा ही लेटें। और अगर आप अपने हाथ और पैरों को मोड़ना चाहती हैं तो इसी वीडियो के आखिर में मैं आपको एक उपाय बताऊंगी जिसे करके आप अपनी मर्जी के हिसाब से लेट बैठ सकती हैं, करवट ले सकती हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कि गर्भवती महिलाओं को अपने होने वाले बच्चे की सुरक्षा के लिए कौन-कौन से उपाय कर लेने चाहिए। तो सबसे पहले ग्रहण शुरू होने से पहले गर्भवती महिला को चाहिए कि अगर आप अपने पूरे पेट पर गेरू या लाल चंदन का लेप करती हैं तो ये बहुत अच्छा रहता है। इससे ग्रहण का दुष्प्रभाव आपके होने वाले शिशु पर नहीं पड़ता है। साथ ही ग्रहण शुरू होने से पहले गर्भवती को थोड़ा सा गंगा जल भी पी लेना चाहिए और अपनी जीभ में तुलसी का पत्ता रख लेना चाहिए। इससे भी ग्रहण की नेगेटिविटी आपके होने वाले शिशु को प्रभावित नहीं करती है। इसके अलावा आप ग्रहण के समय अपने पास एक नारियल भी रखें। इससे वातावरण का नकारात्मक प्रभाव आपके बच्चे पर नहीं पड़ता है और आपका बच्चा ग्रहण के दुष्प्रभाव से एकदम सुरक्षित रहता है। दोस्तों, गर्भवती महिला ग्रहण के समय भगवान का स्मरण करे, इष्ट देव के मंत्रों का जाप करे या संतान गोपाल मंत्र का जाप करे। साथ ही आप किसी धार्मिक पुस्तक का पाठ भी कर सकती हैं। और ग्रहण समाप्त होने के बाद गर्भवती महिला को गंगा जल डालकर स्नान करना चाहिए। इसके बाद इच्छानुसार दान पुण्य भी करना चाहिए। इससे आपको लाभ मिलेगा। चलिए अब जानते हैं कि ग्रहण के दुष्प्रभाव से बचने के लिए गर्भवती महिला को कौन सा उपाय कर लेना चाहिए। दोस्तों, ग्रहण शुरू होने से पहले हर गर्भवती महिला को अपनी लंबाई के बराबर एक लाल धागा या मौली, जिसे कलावा कहते हैं, उसे अपनी हाइट के बराबर नाप लें और उसे घर की किसी दीवार पर कील के सहारे टांग दें। यदि आपके घर में कोई कील नहीं है तो आप सेलो टेप की मदद से दीवार पर इस धागे को एकदम सीधा चिपका दें। बस ध्यान ये रखना है कि ये धागा मुड़ना नहीं चाहिए, धागा एकदम सीधा रहना चाहिए। फिर आप अपनी इच्छा के अनुसार लेट बैठ सकती हैं, पैर भी मोड़ सकती हैं, करवट ले सकती हैं। और जब ग्रहण समाप्त हो जाए तो आप इस धागे को किसी बहते हुए जल या नदी में प्रवाहित कर दें। इससे आप और आपका होने वाला शिशु ग्रहण के दुष्प्रभाव से एकदम सुरक्षित रहता है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।